केवल स्थूल बातों पर अहिंसा को उलझा देते हैं, उससे आपके जीवन में कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं होता, कल्याण भी नहीं होता। एक शब्द पर ही आप ध्यान दे लें कि मेरी जीवन शैली अहिंसा प्रधान है या नहीं है। अगर अहिंसा प्रधान जीवन शैली है तो मैं शांति से जी सकता हूँ और परिवार को भी शांति के साथ जिला सकता हूँ और मित्रों सबके साथ संपर्क है, हम शांति के साथ रह सकते हैं। और जीवन शैली में अहिंसा का स्पर्श नहीं है। अहिंसा केवल धारणा, मान्यता, सिद्धांत की बात है या थोड़ा बहुत कुछ कर देने की बात है, अपने जीवन में कोई बदलाव नहीं है तो आपको मान लेना चाहिए कि आपने न तो अहिंसा को समझा और न अहिंसा को व्यापक रूप देने वाले महावीर को समझा। मैं मानता हूं कि अहिंसा के बारे में भगवान महावीर ने जितना विस्तार से बतलाया है, शायद हमारे बहुत सारे साधु साध्वी भी नहीं जानते। श्रावक की बात तो, गृहस्थों की बात तो क्या कहूँ, केवल कायिक हिंसा अहिंसा पर अटके हुए हैं कि शरीर से ये हो गया वह हो गया, एक ये घड़ी लग गई तो ये हो गया, बिजली जल गई तो ये हो गया। कायिक हिंसा पर तो बहुत है, एक हरियाली लग गई तो ये होगा, किंतु सबसे बड़ी जो वाचिक हिंसा और मानसिक हिंसा, हमारा ध्यान ही नहीं है। वाचिक हिंसा भी होती है। जब आपस में बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि एक राजस्थान की कहावत है, खीर में मूसल नाक दियो है, यानी खीर में मूसल ही डाल दिया, ऐसा कड़वा वचन बोलते हैं। और जब ये चुनाव का समय होता है उस समय तो वाचिक अहिंसा का, हिंसा का तो खुलकर खेल होता है। जितना एक दूसरे को कुछ दिखा सकें, कर सकें, सारी बातें आ जाती है। जो अभी सामने बहुत चुनाव आने वाले भी हैं और वाचिक हिंसा का खुलकर प्रयोग होने वाला है। हमने अहिंसा को कहाँ से समझा? समझा नहीं है। मानसिक अहिंसा।